नमस्कार दोस्तों, lead India law associates के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप, आपने पहले हमारा एक वीडियो देखा होगा जिसमें हमने बताया था बताया था कि यदि कोई कपल होटल में जा रहे हैं तो जाने से पहले उनको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। आपने इससे संबंधित अनेक सवाल पूछे थे, उन्हीं सवालों में से कुछ सवालों के जवाब दे रहे हैं जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है। दोस्तों देखिए, सबसे पहली बात यह है कि आपने यह सवाल पूछा कि हम लोग यदि होटल में पूरी रात ना जाने के लिए अगर दिन में दो घंटे या तीन घंटे के लिए जाना है तो क्या होटल सेफ होता है जाने के लिए। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एक बात बताऊं कि देखिए, अगर आप सोचते हो कि आप अपने प्रेम संबंध के लिए, मैं बहुत स्पष्ट बोल रहा हूं, यदि आप कुछ अंतरंग समय बिताने के लिए यदि आप दो से तीन घंटे के लिए होटल में जा रहे हो तो मैं समझता हूं कि यह कतई सेफ नहीं है। उसका कारण यह है कि जब भी आप दो से तीन घंटे के लिए आप होटल में जा रहे हैं, आपके पास लगेज नहीं है, आप समझ रहे हो, आपके पास लगेज नहीं है, और जब आप होटल में जा रहे हो तो ये बहुत आसानी से अनुमान लगाया जा सकता है कि आप किस पर्पस के लिए आए हैं। दूसरी बात, जब होटल वाला यह अनुमान लगा ले और लगाने के बाद से वह आपको कोई कमरा दे रहा है तो बहुत चांस है कि वह अनसेफ होगा, क्योंकि हो सकता है कि कोई हिडन कैमरा हो या हो सकता है कि किसी भी प्रकार का आपके साथ मिसबिहेवियर बिहेवियर हो। तो मैं तो यह बोलूँगा कि आपने यह सवाल पूछा है कि दो से तीन घंटे के लिए होटल में जाना सेफ होगा या नहीं, तो राहुल जी मैं आपको यह कहूँगा कि यह बिल्कुल सेफ नहीं है और आपको इस तरह के होटल्स जो मैं जानता हूँ जो ऐसे प्रोवाइड करते हैं, आप इस तरह के होटल्स में बिल्कुल ना जाएं, यह बिल्कुल सेफ नहीं होता। एक दूसरा सवाल पूछा है, यह जो है एक फीमेल है और उन्होंने ये पूछा है कि अक्सर जब हम कभी होटल में जाते हैं या कहीं और भी रहते हैं तो उस टाइम पे हमारा पार्टनर अक्सर अंतरंग पलों का वीडियो बनाता है और मेरे सामने ही डिलीट कर देता है, लेकिन फिर भी मुझे डर लगता है कि क्या यह वीडियो बनाने देना चाहिए या नहीं बनाने देना चाहिए। देखिए, आपको मैं एक बात बताऊं कि आजकल जितने भी स्मार्टफोन्स आ रहे हैं उन सभी स्मार्टफोन के अंदर अगर आपने कोई वीडियो बनाया तो वो 10 से 15 मिनट के अंदर क्लाउड में, जो कि एक वर्चुअल क्लाउड होता है, उसमें जाकर के वह वीडियो सेव हो जाता है। तो अगर आपने अपने फ़ोन से वीडियो को डिलीट भी कर दिया तो भी वो वीडियो आपका परमानेंटली डिलीट नहीं हुआ, वह क्लाउड में है अवेलेबल। आप होटल में चले गए, वहाँ पर जा कर के आपने कुछ अंतरंग समय बिताया, आपने सोचा वीडियो बनाएंगे, उसको डिलीट कर देंगे, लेकिन आप देखिए वो वीडियो संभव है कि वह डिलीट ना हो और वो आपके लिए कभी बहुत बड़ा मुसीबत भी बन सकता है। तो क्यों मुसीबत बन सकता है? क्योंकि आज आपके रिलेशन ठीक है, कल अगर आपके रिलेशन ख़राब हो गए तो हो सकता है कि कोई भी एक पार्टनर मिसयूज करे, या फिर ऐसा भी हो सकता है वह किसी और के हाथ लग जाए और आपके लिए बहुत कठिनाई हो जाए। इसलिए मैं दोस्तों आपसे कहूँगा कि आप भूल करके भी ऐसी गलतियाँ ना करें और इससे संबंधित और भी स्पेसिफिक प्रश्न हैं तो आप ज़रूर पूछें, उसका जवाब देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।